अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ maria memon और ये है maria memons podcast. हम अकम्प्लिश लोगों को देखते हैं, उन्हें एनवी करते हैं, लेकिन हम में से कितने लोग उनकी जर्नी को फॉलो करते हैं। कोई भी इंसान जो इस्टेब्लिश्ड हो, कामयाब हो, वो सब कुछ हम हासिल करना चाहते हैं, लेकिन what does it get to actually be there, इस हवाले से बात करेंगे इस पॉडकास्ट में। और मेरे जो आज के मेहमान हैं, मेरे बड़े अच्छे दोस्त kashif abbasi साहब, thank you Kashif for doing this. और ये जो बातें आज हम करेंगे, हम वैसे ऑफ द स्क्रीन करते रहते हैं, लेकिन I really wanted कि लोग ये बात सुने कि भाई क्या क्या मुश्किलात होती हैं, क्या चैलेंजेस होती हैं, ख़ास तौर पे इनिशियल ईयर्स में। सो, uh, जो मेरा आज की थीम है वो ये है कि there are no shortcuts. Remember we discussed it. मुझे याद है एक दफ़ा हम ऑफिस बैठे हुए थे तो मैंने किसी बात पे कहा है काशिफ कितने lucky gets away with it, and you told me कि पहले इतने साल इस फील्ड में दो और फिर तुम जो हो ना एक्सपेक्टेशन करना। And it was such a important line at that time कि हाँ, मैंने ये ज़रूर देख लिया कि काशिफ को इस वक्त ये ये इंसेंटिव है, he gets away with all this, लेकिन the journey how you got here, इससे ज़रा शुरू करते हैं। कितने साल हो गए फील्ड में?
बीस साल पूरे।
बीस साल, राइट। और is there a shortcut to all this that you have achieved today, Kashif?
देखिए, शॉर्टकट नहीं, किस्मत। मैं एक एक बात पे बड़ा बिलीव करता हूँ कि luck आपका साथ देना चाहिए। बहुत सारे लोग एक ही काम एक जगह से इकट्ठा शुरू करते हैं, लेकिन hardwork का कोई, ये बात ठीक है, जिसका कोई शॉर्टकट नहीं है, लेकिन साथ थोड़ी सी किस्मत भी चाहिए।
थोड़ी कितनी किस्मत? किस्मत ज़्यादा, hardwork ज़्यादा?
नहीं, hardwork के बगैर अगर कोई ये कहे कि मैं काम ना करूं और किस्मत मुझे साथ उठा के ले जाएगी, मेरा नहीं ख्याल कि वो, वो शायद एक परसेंट केसेस में कहीं ऐसा होता होगा। बिल्कुल वेरी लकी कि आप, अल्लाह ने आपका हाथ पकड़ लिया और आपको उठा के किसी जगह से आपको चला दे। It you have to work hard. अगर फॉर एग्जांपल मैं अपनी, मैं देखूं दो हज़ार एक से सोलह सोलह घंटे मैंने लगातार रोज़ काम किया। जब मैं ए आर वाई में आया दो हज़ार दो में, तो हमें जो स्टोरी का उस टाइम रिसोर्सेज बिल्कुल नहीं होते थे। अभी आपने बात की तो मेरे, मेरे जहन में पहला फ्लैशबैक ही आया था कि बिल्कुल रिसोर्स नहीं होते थे। मुझे <clears throat> हमें ज़रा काम करने के लिए और जो काम हमें मैं करता था उसके लिए सोशल इश्यूज़ की ज़्यादा, फॉरेन ऑफिस करता था, रिपोर्टिंग उसकी ज़्यादा करता था, लेकिन उसका काम कम होता था। तो दिन को सारी स्टोरी होती थी, रात को ग्यारह बजे के बाद एन एल ई मिलती थी।
अच्छा,
ग्यारह से लेकर सुबह छः सात बजे तक मैंने अपनी स्टोरी करनी होती और मैंने सारी रात वहाँ पे, मैंने दिनों के हिसाब से वहाँ गुजारे हैं, जो रातें मैंने वहाँ गुजारी।
उस वक्त करना है तो कर लो।
फिर मैंने देखा कि मेरा जो एडिटर था उसको नींद की बहुत शौक था
अच्छा, उसका नींद का टाइम है और काशिफ भाई साहब का काम का टाइम है।
उसको, और वो ये नहीं कि दोपहर में, हम दोपहर में भी ऑफिस में, लेकिन रात को भी ऑफिस में।
अच्छा, हम्म,
उसको नींद का, एंड I could see कि उसकी आंखें पानी आ गया है, उसकी आंखें सुर्ख हो गई हैं। और होता ना कुछ लोगों के अंदर होती है ये एबिलिटी कि मुझे ये लगता है कि मेरे अंदर ये एबिलिटी है कि मैं बहुत लंबे लंबा काम कर सकता हूँ।
पुश कर लेता हूँ अपने आप को काम करें।
मैं आराम से, मैं दो दो तीन तीन दिन में अगर आपको अपनी जलजले की स्टोरी सुनाऊं कि किस तरह सिर्फ गाड़ी के अंदर जो नींद मिली है वो मिली है। फॉर डेज जाना, वापस आना उसी गाड़ी में अपनी स्टोरी फाइल करना, रात को बैठ के उसी गाड़ी में दोबारा बैठ के वापस चले जाना। कभी मुजफ्फराबाद, कभी बालाकोट, कभी किधर कभी किधर। तो उसको नींद आई तो फिर मैंने सोचा कि यार अब जब वो कहता था मुझे दो घंटे दे, दो घंटे का मतलब उमूमन तीन चार घंटे होता ही होता। अब मैं बैठ के क्या करूँ वहाँ पे? ये तो होता नहीं था कि सोशल media हो, आप वहाँ पे कुछ कर सकें।
I know
तो मैंने बैठ के देखना, फिर मैंने उसको कहना मुझे बता दो कि करते किस तरह। फिर मैंने एडिटिंग खुद सीखी, सिर्फ इसलिए ताकि वो जब लेटा हो तो मैं वो रफ एडिट कर दूं, वो उसको जब उठेगा तो उसको सारे को रिफाइन कर देगा। सो ये सारी रात बैठना।
ये एक और इंटरेस्टिंग बात है, मुझे बल्कि एक दफ़ा जिक्र हुआ कि पहले जब आप आए फील्ड में तो आपको कहते थे वो जो एंटरटेनमेंट बीट है ना, वो फलाना को एंटरटेनमेंट का फंक्शन है, <laughs> वो जाके कवर कर ले kashif abbasi साहब आओ। <laughs> ये पॉलिटिक्स पॉलिटिक्स वो है सीनियर लोग हमारे पास, वो कर लेंगे, है ना।
देखें जी, वो धक्के तो खाने पड़ते हैं ना ऐसे टाइम में, और आपकी फिर कई दफ़ा बनती है, कई दफ़ा नहीं भी बनती है। ये ये बड़ा अनफॉर्चुनेट था कि ज़ाहिर है ये कि जनाब ऐसी बीट जिस पे कोई नहीं जाना चाहता था ना, उस पर आपको कहते हैं आप जाएंगे, आप ये करें, और आप ना भी नहीं कर सकते।
की फिर वो
वो ज़ाहिर है सारी की हर वो फंक्शन जिसने, मतलब मैं वो भी दिन देखा जिस दिन वो इलेक्शन था एक, तो मुझे कहा गया सुबह आठ बजे पहुंच गए, सारा दिन बैठे रहे। You know होता टीवी के ऊपर आपको स्क्रीन चाहिए होती है कि आपने रिपोर्ट करना है,
जाहिर सी बात है, बड़ा इवेंट है, मे-, आई, मेरी प्रेजेंस होनी चाहिए वहाँ पे। हाँ,
तो आपकी प्रेजेंस नहीं थी, कोई किसी जगह खड़े होकर अपना स्टैंड अप करके स्टोरी करके बीपर वो अपने दफ्तर बैठ के कर रहे हैं और खबर आप उनको बता रहे हैं कि ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, और खबर भी वही दे।
और वो खबर दे रहे हैं, वो हाईलाइट सारी वो ले रहे हैं। ये कौन से इलेक्शन की बात है?
ये शौकत अजीज साहब का इलेक्शन, मैं सिर्फ एक इसलिए इस मिसाल दे रहा हूँ, अटक के उनका उनका बाई इलेक्शन था जब उन्होंने वज़ीर आज़म बनना था, उसके लिए इलेक्शन करना था उन्होंने।
हाँ, ठीक है,
तो इलेक्शन सारा फिर मुझे, मैं फील्ड में मुझे जाना पड़ा। रात को फिर मुझे कहा गया जनाब आप डी डी वो जो रिटर्निंग ऑफिसर्स होते थे कि आप उधर बैठ जाएं और कंपाइल्ड रिजल्ट भी भेजें हम।
अच्छा,
तो सुबह से सुबह सात बजे छः बजे से निकला हुआ, फिर रात को बैठ के उधर से रिजल्ट भी उधर भेजता था और फिर खबर कोई और करता था। सो ये ये सब आपको करना पड़ता है।
हाँ, लेकिन स्क्रीन पे क्रेडिट नहीं मिल रहा था। एक और मुझे इंटरेस्टिंग वाकया याद आ गया, जब शुरू में then you started doing interviews, remember आपने मुझे बताया, और जब आप इंटरव्यू करने जाते थे तो वो आपको आगे से कहते थे यार आपका स्टाइल ठीक नहीं है, आप डॉक्टर शाहिद मसूद से सीखे जाके, वो इंटरव्यू लेना होता है। <laughs> ये भी ये ये टाइम
ये खैर मुझे शाहिद मसूद का, Shahid Masood was a big name उस टाइम पे, मतलब आपकी सोच से बड़ा नाम था डॉक्टर साहब का।
he was huge man at that time as a, बिल्कुल सुपरस्टार थे उस वक्त वो।
तो इंटरव्यूज करने शुरू किए तो मुझे आज मुझे बड़ी अच्छा फीडबैक मिला था शुरू में इंटरव्यू।
हाँ।
मैं मेरे यानी मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूं, मुझे शेख साहब आए, शेख रशीद साहब, क्योंकि मैं पिंडी की पॉलिटिक्स, मेरा ख़ानदान सारा सियासी, सो आई न्यू पॉलिटिक्स, और मैंने एक्टिव पॉलिटिक्स देखी अपने घर में, कॉलेज में, जगह जगह। उनका मैंने इंटरव्यू किया और पहले तो बड़ी मुश्किल से, बहुत टाइम ही नहीं देता, मैं बच्चा सा आ गया, ये एक्चुअली होता है।
हाँ हाँ, you know,
अब आपको टाइम नहीं को, अभी तो खैर ये है ना कि बड़े चैनल में बैठ गए तो वो उस
नहीं वैसे Kashif, to be very honest, let's not let's not be modest about it. अब लोग आपको इंटरव्यू देना चाहते हैं, समटाइम्स you said अभी नहीं लेना, अभी वक्त नहीं है, you know interview लेने का। You are also जज इट. तब होता था कि यार इंटरव्यू मिल रहा है, किसी का भी मिल जाए, हाँ इंपॉर्टेंट।
अच्छा इंटरव्यू मिल ना आपको, क्योंकि आपको एक आधा इंटरव्यू मिलता था, एक आधा टीवी पे जाना होता था, सो आपकी कोशिश होती थी कि कोई अच्छा इंटरव्यू कर लूँ मैं।
यस,
तो मुझे याद है, मैं शेख साहब की मिसाल इसलिए देता हूँ, शेख साहब ने बाद में मुंडे पे नज़र रखना, वो आए मुझे कहते हैं दस पंद्रह मिनट है मेरे पास, हालांकि तीस चालीस मिनट का टाइम होता था हमारे पास, पंद्रह मिनट है मेरे पास, मतलब होता ना वो, उन्होंने हवाई अपनी शर्ट पहनी, मुझे आज भी याद है, जल्दी कर यार मुकाओ इसको।
I know, हाँ,
And that interview just kept going and kept going. और शेख साहब के आखिरी अल्फाज थे जब इंटरव्यू ख़त्म हुआ, ये मैं ते वनडे खेलण आया सी, तुसी ते उस टाइम ट्वेंटी ट्वेंटी भी नहीं होता था कि तुसी ते छः छः ओवर का मैच खेले, वो उस टाइम टेप बॉल के मैचेस छः ओवर के होते थे ना, छः छः ओवर का मैच हो गया, तो इतना स्पाइसी और हार्ड हिटिंग इंटरव्यू।
हम्म,
और उसके बाद मुझे याद है नेक्स्ट डे मेरा रिपोर्टर पिंडी से आया, तो टैक्सी में आया जिसमें उस लड़-, उस बंदे ने कहा कि जी आप किधर जाना है? उसने कहा यार भाई, उसने कहा जी कल वो एक लड़के ने इंटरव्यू किया शेख साहब, मैंने उससे मिलना है जी।
अच्छा, ओ, was that your big break?
तो that was my first one, that was my first one कि somebody actually came in and said
फिर क्या हुआ काशिफ वैसे वैसे you know it feels nice right?
यार ये सर ये बहुत अच्छी फीलिंग होती।
तो was that your big, what was your big break जिसमें होता है ना कि बिहाइंड द सीन्स छोटा मोटा रोल कर रहे हैं, लेकिन फिर जब बड़ा जिसे कहते हैं ना एक task I where you like really really took it, 2007।
Lal Masjid, लाल मस्जिद, लाल मस्जिद भी बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या है वो भी, क्योंकि ज़ाहिर है हमें, मुझे रिपोर्टिंग असाइनमेंट उस तरह नहीं मिलती थी।
हाँ, लेट्स, हाँ, I I want people to know this Kashif के जो आप जिंदगी में चाहते हैं वो आपको शुरू में नहीं मिलता, इट्स ओके।
उसे मैंने कहा मतलब मेरी, हमारी कोशिश होती थी कि हम ज़्यादा से ज़्यादा काम, मेरा तो शौक ये था, मुझे मेरे हालांकि दोस्त थे बहुत सारे चले भी गए ary से, तो आ, मुझे कहते थे जनाब you know पैसे ऐसे आए लड़के को काम शाम कोई नहीं करना है, so you had to work extra hard उसके लिए।
हाँ, टू प्रूव योरसेल्फ।
तो अब जब लाल मस्जिद आ गई, अब लाल मस्जिद में कवर तो मैं कर रहा था पहले से, लेकिन जब वो वहाँ गए हैं जिस दिन the day the operation started, उससे पहले भी मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक़या बताऊँ कि किस तरह काम किया कैसे। मैं एक दिन दोस्त के साथ बैठा हुआ, अभी उस टाइम तो ये सोशल media टाइप चीज़ नहीं होती थी ना, तो मेरी माँ का मुझे फ़ोन आया, कहाँ बैठे हो, कहाँ हो, नॉट सेइंग एनीथिंग, उनको पता था कि मैं कहा जी I was sitting coffee shop के ऊपर, हम बैठे चाय पी रहे थे, मैं चाय पी रहा हूँ तो आमिर के साथ, वो उधर वो लाल मस्जिद ना चले जाना।
हम्म।
मैं कहा जी लाल मस्जिद क्या हो रहा है?
अच्छा
अब she was watching TV and I wasn't,
अच्छा, अम्मा news दे रही है ब्रेकिंग कि कुछ हो रहा है।
और मेरा उस दिन ऑफ था ना, तो मैंने कहा कि वो लाल मस्जिद ना चले जाना, उधर रोला पड़ा हुआ।
अच्छा,
मैं कहा अम्मा फिक्र ना कर। अब जो ही मैंने सुना लाल मस्जिद का रोला, मैंने गाड़ी पकड़ी, मैं पहुंच गया लाल मस्जिद।
दौड़ लगा दी।
और गाजी साहब के पास मेरा पहले से वो थे, थे भी कायदियन थे, and my mother is watching TV and suddenly चलें जी फिर इस्लामाबाद चलते हैं, अब्दुल रशीद गाजी साहब का kashif abbasi इंटरव्यू करेंगे। और काशिफ अब्बासी साहब जामिया हफ्सा के दरवाजे के सामने खड़े, जहाँ पे ऑपरेशन का आया कि पुलिस वाले जिसे अगवा कर लिए थे।
हाँ जी हाँ, yes, remember.
मैं कहा काशिफ अब्बासी साहब इंटरव्यू करने लगे और काशिफ साहब खड़े वहाँ पर, मेरी माँ मुझे फ़ोन करी जाए, फ़ोन बजी
And she was a very, very strict woman अल्लाह बख्शे।
वेरी स्ट्रिक्ट अल्लाह खैर करे, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। वो मेरे मामू को फ़ोन, इसको निकालो वहाँ से, ये क्या कर रहा है? सो this was but उस टाइम ऑपरेशन नहीं हुआ।
हम्म।
फिर देन ऑपरेशन स्टार्टेड तो हम सारा दिन उधर लाल मस्जिद के आस पास लेकिन वो टीवी टाइम अगेन मसला ये कि journalist की होती है, आपकी खबर छपनी चाहिए या टीवी पर नज़र आनी चाहिए।
हाँ। हम्म।
टाइम नहीं मिलता था, आपको जैसे बताया।
हम्म।
मैं रात को घर आ गया। रात को सुबह पाँच बजे तक मैं देखता रहा, वहाँ पे फ्लैग जैकेट और हेलमेट पहन के हमारे तीन चार लोग खड़े रहे। मुझे किसी ने नहीं कहा कि आपने वहाँ पे आना।
अच्छा।
अगले दिन सुबह मुझे नींद ही नहीं आई। मैं अल्लाह की कसम है I am not joking मुझे बिल्कुल नींद नहीं आई कि ये I should be there और
ओके। हम्म। इनिशिएटिव हाँ उन्होंने कहा कोई कहे ना कहे मैंने जाना है वहाँ।
मैंने अपनी गाड़ी खड़ी की एक यहाँ पे ब्लू एरिया के सामने। पैदल, हालांकि कर्फ्यू था वहाँ पे, journalist हूँ, कहीं ना कहीं निकल निकल के पहुँच गया वहाँ।
हम्म।
फिर अगले पाँच सात दिन जब तक ऑपरेशन चलता रहा या आठ दिन, I don't remember, क्योंकि उसके बाद लंदन में एपीसी भी हो रही थी, जिसमें मियाँ साहब की एपीसी थी वो।
मीसाक जमहूरियत वाली। सो 2007 में things started turning around for you, right?
नहीं, मिसाक मिसाक जमहूरियत नहीं, उस टाइम वो एपीसी में सारे इकट्ठे हुए थे, एपीडीएम बना था उसके बाद, इलेक्शन से फ़ौरन पहले की बात।
अच्छा अच्छा, ऑलराइट।
अब मैंने वहाँ भी जाना था, तो जब जिस दिन ऑपरेशन हुआ, हमारा ख्याल था ऑपरेशन नहीं करेंगे।
हम्म।
एक होता ना, एक सेंस हो रही होती है वहाँ पे कि ये सारा सेटअप है और ये सारा उसको खत खराब करने के लिए लंबा खींच रहे हैं।
या गट फीलिंग होती है, राइट? या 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 बात डील हो जाएगी, everyone will you know go back, right?
So जब तक वो नहीं हुआ, सड़क पे सोए। दो वाकयात के वहाँ पे फायरिंग जब होती थी, एक दफ़ा फायरिंग हुई, ये ऊपर से गोलियां जुन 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 करके निकल रही हैं।
अच्छा, फुल मैट्रिक्स मोड में।
एंड आई, मैं I am not joking, मेरा कैमरामैन खड़ा था हमारे साथ, हम करते थे, कर्फ्यू था, वो तो सिस्टम्स उस तरह के थे ही नहीं कि आप वहाँ बैठ के पचास लोगों से बात कर लें पूरे pakistan बैठ के। तो हमें लाइव कहते थे, आप लाइव करें जी यहाँ से बैठ के, बताएं क्या हो रहा है।
अच्छा, ओ
फायरिंग हुई, जब I am not kidding, यूं करके देखा, जब मुड़ के देखा तो ना कैमरामैन अपने कैमरे पे खड़ा था, तो ना जो साथ मेरे बंदा खड़ा था वो जिसको साथ मैं, and I am the only one standing there.
<laughs> काशिफ भाई साहब खड़े। <laughs> I know
लेकिन what fun place. अब मैं आपको यकीन माने, उसके बाद मैं लंदन चला गया एपीसी के लिए, लेकिन उसकी इतना था कि मैं अगले दस साल आज भी मुझे लोग मिलते हैं जो कहते हैं आपको तो पता है पहली दफ़ा हमने आपको कब देखा, लाल मस्जिद।
कवरेज का सो एक्सेप्ट। अच्छा, थोड़ा सा मैं अब
लोग बसेस से उतर आते थे पाकिस्तानी, अगर लंदन में था ना, आई it was, क्योंकि आपको पता ही कि लंदन में pakistan और ए आर वाई तो वैसे ही लोग news देखते थे।
अच्छा, I know बहुत पसंद कर, हाँ
अगर आप बाहर सड़क पे खड़े हो, कोई बस जा रही, मैं यकीन माने कि मुझे नहीं याद पड़ता कि लोग किसी ने दूर से, क्योंकि वो सच emotional issue भी बहुत इवेंट, उतर के आके फिर वो डिस्कस करना चाहते थे आपसे।
हाँ, it was a big event also, बहुत आई बॉल से। I know सो दो कि उसके बाद क्योंकि you have arrived, मतलब you were working, लेकिन इसके तरह I finally arrived, you know,
That was the first thing that I noticed actually. Arrived तो is a different thing probably in my view, लेकिन यह है कि you been noticed first time इस magnitude,
the notice by. So this was like कि छः सात साल पहले काम करने के बाद फाइनली 2007 में ये बिग आपको reporting assignment, not a TV.
and that was a reporting assignment, it wasn't an anchoring anchoring assignment.
ये ये बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारे अब जो लोग समझते हैं ना, वो मुझे कहते हैं जी हम एंकर कैसे बने। सो मैं उनको हमेशा बताती हूँ कि पहले आप एक अच्छे रिपोर्टर बने और फिर आप ग्रेजुअली एंकर बने, एंड आपकी जर्नी यही थी। अच्छा, what was the biggest professional setup setback Kashif?
वो और उसको से कम बैक कैसे किया? How do you come back from professional setbacks? ये अ, मैं
एक चीज़ इसमें ऐड कर दूँ वैसे, जब मैंने नई नई jousnalism शुरू की ना, तो मेरे मेरे मामू सारे मुझको, तू सहाफ़ी बनेगा, कितने पैसे हैं, कितनी तनख्वाह हो जाएगी तेरी? अब मतलब वो ये सोच रहे हैं और इन्हें नंबर्स भी कोट किए, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार, जा फैमिली के बिजनेस करो, ये करो, क्योंकि I came from a तो मुझे सारे ये कहेंगे तू, और मुझे शौक था सहाफ़ी बनना, I am honestly telling, मुझे लगता था कि ये प्रोफेशन बना ही मेरे लिए।
अफ्लुएंट फैमिली हाँ।
मुझे नाइन टू फाइव जहर लगता था। I didn't want to wake up at eight in the morning, put on a suit, एक मेज़ और कुर्सी के ऊपर जाके बैठ जाऊँ, मुझे जहर लगता था कि मैं ये काम करूँ।
ट्रू।
अम, तो जब मैं इस फील्ड में आया, जब मैं सी एन एन के साथ शुरू किया था, मैं सुबह नौ बजे I was in the office, रात को बारह बजे आई लीव, और मुझे लगता था कि this profession is made for me.
हम्म। ठीक है।
मतलब लोगों से इंटरेक्शन है, आप भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, मुझे मुझे लगा कि ये सारा कुछ है।
You like fish in water. Like ये तो हाँ। हम्म।
और वो जो आपने भी कहा ना कि लोग,
Biggest setback and what how did you come back from that? Because होते हैं हर हर
आई डोंट सी, अगर if if you ask me कि सेटबैक कोई मुझे बहुत बड़ा हुआ हो, तो ये प्रॉब्लम्स, इनिशियल टीथिंग प्रॉब्लम्स के बाद मुझे कभी सेटबैक नहीं हुआ।
नहीं कोई बहुत बड़ा होता है ना जैसे अ, अ, बहुत आप एक लो पॉइंट है करियर में और आप समझे कि यार अब क्या बनेगा यहाँ से, लेकिन you make a come back.
I think that was Musharraf साहब ने जब बैन कर दिया था हम लोग।
हाँ।
अब जब परवेज़ मुशर्रफ साहब ने बैन कर दिया, he was a president, elections भी होने थे, it was a very uncertain time हमारे लिए कि अब हम किधर जाएंगे।
क्या होगा, वापस आएंगे स्क्रीन पे नहीं आएंगे क्या?
टीवी स्क्रीन्स बंद हैं, टीवी खुल गए लेकिन हमें वापस नहीं आने दिया गया पाँच छः लोगों को, और कहा गया कि जी ये टीवी नहीं कर सकते।
फिर क्या किया?
मैं तो घूमने चला गया। पहला चीज़ मैंने ये किया, या आप यकीन माने, मैं पहले चला गया, आई वेंट टू, मुझे सलमान इकबाल एयर वाई, मुझे उन्होंने कहा दुबई आ जाओ।
अरे <laughs>
अब मैं दुबई गया, आई हेटेड दुबई।
या
मुझे तो Dubai is such an artificial city, क्या करना है मॉल चलते हैं, क्या करना है मॉल चलते हैं।
हाँ।
I am like I am done with malls, I can't do malls. आप पैदल वॉक नहीं कर सकते। मुझे बहुत शौक है कि मैं पैदल निकल जाऊँ। मेरी बीवी कहती है पागल है, सारा दिन इस्लामाबाद की सड़कों पर पैदल घूमता रहा। Then I came back,
Cleared your head and came back, right?
came back, but कुछ नहीं कर सकते।
हाँ।
मेरा एक एडवांटेज ये था कि मैं क्योंकि फ्रीलांसिंग गोरों के साथ बहुत करता था, तो वो मुझे प्रोजेक्ट्स मिलते रहते थे, मैं मैं कर, कर रहा हूँ।
अच्छा। छोटा मोटा काम मिलता रहा, चलता रहा काम।
फिर हम कहीं गए तो बेनज़ीर भुट्टो साहब की डेथ हो गई, शहादत, and that I was, I mean I I know कि आप यकीन नहीं करेंगे, मैंने ज़िंदगी में, मेरे रोमिंग पे फ़ोन है, मेरा लोकल सिम मैंने ज़िंदगी में कभी नहीं खरीदी।
ओह अगेन। हम्म।
मैं एक दिन बीच से अपने होटल की तरफ जा रहा हूँ, my director news, I call him, probably he thought कि मैंने टीवी देखा हुआ, अल्लाह की कसम मैंने टीवी नहीं देखा, मुझे कुछ पता नहीं, मैंने वैसे उसको फ़ोन कर दिया रोमिंग पे, यानी roaming is a very expensive phone call.
अच्छा। अच्छा। या हम्म।
क्या हो रहा है सर? काशिफ भाई बेनज़ीर भुट्टो, बेनज़ीर भुट्टो मर गई।
हम्म।
I don't know क्या हुआ कि क्यों मेरे जहन में आई कि मैं फ़ोन उठा के उसको फ़ोन करूँ। आए मैंने तीन बसें और दो शहर बदले सिर्फ इसलिए कि मैं फ़्लाइट लेके वापस पहुंचूं। एक बहुत बड़ा वाक़या pakistan में।
अच्छा।
मुझे फिर भी उन्होंने टीवी पे नहीं आ सकते थे, बैन थे, नहीं आ सकते थे, लेकिन एक होता ना कि दिमाग में होता है कि खबर बड़ी है, मैंने I have to get back.
ऑब्वियसली।
So वो एक बड़ा अनसर्टन टाइम था।
सो काशिफ, एक तो ये है कि आप इनिशिएटिव लें ज़िंदगी में हमेशा, जहाँ पे भी, डोंट वेट औरों के लिए कि वो आपके लिए अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करें, अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ खुद भी क्रिएट करना सीखें। लॉट ऑफ टाइम्स जो आपकी बातों से मुझे लग रहा है कि मैंने खुद किया ये जाकर, because I wanted to do it, wait ना करें अपॉर्चुनिटीज़ का।
मैं जगह जगह खुद पहुंचा हूँ, यानी आपको कोई प्लेट में रख के नहीं कहेगा आ जाएं।
हम्म।
मैं अपने कुछ दोस्तों को मशवरा भी देता हूँ, मेरा ary में भी, कि यार इतने बड़े इवेंट्स हैं, you are not even here, आप हैं ही नहीं।
हाँ।
वो सर मुझे किसी ने कहा नहीं, and I am telling you, मुझे कभी किसी ने नहीं कहा कि कहाँ जाना है।
<laughs> हम्म।
मैंने, मैं मतलब मेरे, मैं अगर बैंड हूँ, मेरे पे पाबंदी है, ये इलेक्शन आ गए जो 2008 के थे, हम बैंड थे, इलेक्शन हमारा वर्ल्ड कप होता।
So just keep on going, pushing forward.
आपको, आपको वहां पर होना है बस। आप टीवी पर आपको कोई इस्तेमाल नहीं करेगा, रिग्रेट होगा, लेकिन आप वहां पे आप you know you have to be there, at least अपने लिए अपॉर्चुनिटी क्रिएट करें कि आप वहां पर राइट प्लेस राइट टाइम पर आपका होना चाहिए।
Hmm.
एंड इफ यू डोंट, अगर आप इंतजार करेंगे कोई आपको बुला के प्लेट में रख के कहेगा सर ये तैयार है आपके लिए, प्लीज आएं और ये बड़ा सा ग्रैंड सा कोई काम करें, वो नहीं होगा।
हाँ। क्लोजिंग क्वेश्चन, अब बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं आपको भी अप्रोच करते हैं, मुझे भी अप्रोच करते हैं, हम सहाफ़ी बनना चाहते हैं, हम एंकर बनना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है, they're focused, they know what they want, what does it take? Because मुझे थोड़ा थोड़ा ये भी लगता है कि उनको जो प्रिपेयर्डनेस है ना इसके लिए, उसके बारे में नहीं पता। वो अल्टीमेटली आपको देख रहे हैं, हमें देख रहे हैं, बट यही गुफ्तगू है कि भाई प्रिपेयर्डनेस कैसे है Kashif to, to get there.
मेरे पास बहुत लोग आते हैं जी आपके पास, I am sure आप, आपके पास भी आके पूछते होंगे सर क्या करना है। देखें, मैंने बड़े बहुत अरसा पहले एक वो पढ़ा था कहीं, अगर आपको अपनी ज़िंदगी से नफरत है, ख़ानदान वाले आपको पसंद नहीं है, दोस्त आपके हैं नहीं, और आपका ज़िंदगी में कुछ और करने का वो नहीं है, तो आप सहाफ़ी बन जाएं, बिकॉज ये एक वे ऑफ लाइफ है, ये नौकरी नहीं है।
True,
इसमें ये नहीं हो सकता कि आप आज दोपहर को दो बजे सहाफ़ी हैं और चार बजे कहें जहाँ मेरी दुकान बंद हो गई, ये नहीं हो सकता।
ये लाइफस्टाइल है, ये लाइफस्टाइल चॉइस है जो आप कर रहे हैं, लाइफस्टाइल चॉइस है यार।
ये lifestyle choice. You are a journalist, you are a journalist at when you sleeping also.
हम्म,
आप सो रहे हैं, आप तब भी journalist हैं। आप किसी जगह खाने पे गए, वहां से भी आपको खबर मिलती है, आपको वो भी आपके लिए खबर है, and that's where you, you वो आपको हर जगह यू आर अ journalist. वो anyone comes to me and says कि करना, मैं कहा पहले बहुत सोच लो, बहुत धक्के खाने पड़ेंगे, बड़े खज्जल वाले ख्वारी वाला काम है।
ठीक है,
हम इसलिए लकी भी हो गए, मैंने जैसा कहा ना किस्मत, शायद मैं अगर आज इस फील्ड में आता
मुश्किल है टू ब्रेक इन।
तो ब्रेक इन के देखें आप किधर, मसला ये कि उस टाइम जिस टाइम हम आए थे उस टाइम दो तीन चैनल्स थे, कोई सहाफ़ी बनना नहीं चाहता था, कोई टीवी पे यकीन माने मैंने उस टाइम एक मेरे ख्याल में बहुत बड़ा प्रोग्राम किया।
हम्म।
इमरान खान और डॉक्टर शरफगन न्याजी को इकट्ठे बिठाया।
अच्छा हाँ I remember.
ये दोनों एक दूसरे के साथ इमरान खान एंड शरफगन न्याजी दोनों मियाँ वाली से इलेक्शन लड़ते थे और
गुड टीवी ज़बरदस्त आग लगा दी स्क्रीन पे।
इससे बेहतर टीवी नहीं हो सकता।
अच्छा।
I am not joking इससे बेहतर टीवी नहीं हो सकता। ये नहीं दोनों के साथ पहले बड़ी डिटेल अलहदा अलहदा गुफ्तगू हुई कि किसी के बीच में नहीं बोलना, ये नहीं करना। देखो उसको मना कर दो इमरान मना कर दो मेरे बीच में नहीं।
हाँ।
डॉक्टर शरफ नियाज़ी वफाकी वज़ीर और इमरान खान वो है क्या?
या हाँ।
मैं मिल बिठा। टू टेन मिनट्स मुझे कुछ नहीं करना पड़ा। जो कुछ किया दोनों ने इकट्ठे बैठ के एक दूसरे के साथ।
हाँ।
And nobody would watch it this was television at the time Iftikhar Chaudhry movement brought TV on the map news and current affairs जब उन्होंने इंडियन ड्रामे खोले कि लोग current affairs देखना और टीवी देखना news छोड़ें it didn't work लेकिन उस वक्त शेख रशीद साहब मुझे याद है इन्फॉर्मेशन उन्होंने कहा दुनिया में लोग एंटरटेनमेंट पैसे बनाते हैं लोग एंटरटेनमेंट देखते हैं।
Again yes absolutely.
pakistan वाहिद मुल्क है जहाँ पे news पैसे बनाती है लोग news और current affairs देखते हैं।
सो सोच लें और फिर
सुने इसमें यह है कि अगर आपका ख्याल है कि शॉर्टकट है तो नहीं।
अगेन बिल्कुल यही तो होगा।
आपको इतने धक्के खाने पड़े आपको मतलब आप you know you have to work your skin off इतना काम करना पड़ेगा। फिर भी कोई गारंटी नहीं है कि आप कहीं पर और कितना परसेंट चांस है शायद पाँच परसेंट चांस है कि आपको इवेंचुअली कहीं स्क्रीन मिलेगी कि आप एक current affairs का शो होस्ट करें।
But when you get there it's a nice place to be right Kashif?
लेकिन लेकिन अकम्पलिशमेंट बहुत बड़ी है।
It's a nice place to, it's nice to be Kashif Abbasi right?
देखिए
<laughs> After 20 years.
मैं who wouldn't want to देखिए who would say कि it's not आप you are rubbing shoulders with the best in this country आपकी इंफॉर्मेशन का पूल आपकी इंटरेक्शन देखें आप अपना एक्सपोजर देखें इससे बेहतर कहाँ मिलेगा आप
Yeah. Yeah. Absolutely. लेकिन द जर्नी इसके ऊपर ज़रूर फोकस करें।
बहुत बड़ी जर्नी है जी बहुत लंबी है।
थैंक यू काशिफ साहब।
बहुत शुक्रिया।
मैं अभी इनकी जर्नी से कुछ मज़ेदार वाक़ये जो हमने पहले मैंने सुने हुए मैंने कहा ज़रा आपको भी बताएँ कि what does it take to get here. क्या देखना चाहते हैं पॉडकास्ट में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। Thank you very much.